हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं विवेक कुमार। आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है आपके और हमारे चैनल Crime ki kahani के नए एपिसोड में। सबसे पहले आपके प्यार के लिए शुक्रिया कि आप मेरे वीडियो को पसंद करते हैं, लेकिन अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। UP पुलिस के एक इंस्पेक्टर की उनके घर के बाहर ही गोली मारकर हत्या कर दी जाती है। सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगालने पर पता चलता है कि वारदात के वक्त हुडी पहने एक शख्स साइकिल पर उसी इलाके में घूम रहा था, मगर उसका चेहरा किसी कैमरे में कैद ना हो सका, इसलिए पुलिस उस तक नहीं पहुंच सकी। उसी दौरान पुलिस को इंस्पेक्टर की कार से एक जीपीएस डिवाइस बरामद होता है और फिर एक ऐसी साजिश का खुलासा होता है जिसे सुनकर हर कोई दहल जाता है। करीब 75 दिनों से रची जा रही थी एक खूनी साजिश और निशाने पर था UP पुलिस का एक तेजतर्रार इंस्पेक्टर। पुलिस की छानबीन के दौरान इंस्पेक्टर की कार में लगा एक खुफिया जीपीएस मिला। जांच आगे बढ़ी तो सोशल मीडिया के जरिए हथियारों की खरीदारी का पता चला और फिर Diwali की रात पटाखों के शोर में फायरिंग तो हुई, लेकिन गोलियों की आवाज कहीं गुम हो गई। कातिल अपने मकसद में कामयाब हो चुका था। ये करीब करीब एक परफेक्ट मर्डर था जिसे सुलझाने में UP पुलिस को इस कुनकुने मौसम में भी पसीने छूटने लगे। लेकिन कातिल की एक गलती से न सिर्फ छह दिनों की कोशिश के बाद ये केस सुलझ गया, बल्कि जब इस मर्डर केस के पीछे छुपे असली किरदारों का पता चला तो मारे गए पुलिस इंस्पेक्टर के घर वालों के साथ साथ खुद मामले की जांच कर रही पुलिस भी हैरान रह गई। इस कहानी की शुरुआत होती है इसी Diwali वाली रात से। लखनऊ के मानस नगर के रहने वाले पुलिस Inspector Satish Kumar Singh अपनी पत्नी भावना और 10 साल की छोटी सी बेटी के साथ राजाजीपुरम में एक रिश्तेदार के घर Diwali मनाने गए थे। माहौल बेहद खुशगवार था, लेकिन Diwali सेलिब्रेशन के बीच ही देर रात भावना की तबीयत कुछ ऐसे बिगड़ी कि उसके लिए अपने रिश्तेदार के घर में एक पल भी रुकना मुश्किल होने लगा। लिहाजा इंस्पेक्टर सतीश अपनी पत्नी और बेटी को साथ लेकर वापस मानस नगर के लिए निकल पड़े। चूंकि पत्नी भावना की तबीयत ज्यादा ही खराब थी, वो और उनकी बेटी दोनों गाड़ी की पिछली सीट पर सो गए, जबकि सतीश ड्राइव करते हुए घर तक पहुंचे।
लेकिन रात करीब दो बजे के आसपास जैसे ही गाड़ी मानस नगर में घर के बाहर रुकी और इंस्पेक्टर सतीश घर का गेट खोलने के लिए गाड़ी से नीचे उतरे, अचानक एक के बाद एक गोलियों की कई आवाजें सुनाई पड़ी और इंस्पेक्टर सतीश खून से लथपथ होकर अपने घर की दहलीज पर लुढ़क गए। पहले तो कार में सो रही भावना और उनकी बच्ची को इस वारदात के बारे में कुछ पता ही नहीं चला। लेकिन जब एक के बाद एक गोलियों की आवाज भावना के कानों में पड़ी और उसने गाड़ी से बाहर झांक कर देखा तो पाया कि उसके पति इंस्पेक्टर सतीश जमीन पर पड़े हुए हैं। इसी दौरान भावना की नज़र गाड़ी के बगल से तेजी से भागते एक हुडी पहने हुए शख्स पर पड़ी। भावना ने फौरन गाड़ी से उतरकर अपने पति को संभालने की कोशिश की, लेकिन उनकी हालत देखकर घबरा गईं और बुरी तरह से चिल्ला चिल्ला कर रोने लगी। भावना ने ही इस वारदात के बारे में पुलिस को इत्तला दी और आनन फानन में मौके पर पहुंची पीसीआर और कृष्णा नगर थाने की टीम ने सतीश को उठाकर अस्पताल पहुंचाया। लेकिन जब तक उन्हें अस्पताल पहुंचाया जाता, तब तक उनकी जान जा चुकी थी। डॉक्टरों ने इंस्पेक्टर सतीश को मुर्दा करार दे दिया। चूंकि मामला कत्ल का था, पुलिस मामले की खबर मिलने के साथ ही मामले की छानबीन शुरू कर चुकी थी। पुलिस को पता चला कि inspector Satish Kumar Singh PAC की एक यूनिट में तैनात हैं और उनकी पोस्टिंग प्रयागराज में थी। सतीश Diwali की छुट्टियों में कुछ दिन पहले ही घर लौटे थे और अब ये वारदात हो गई। पर सवाल ये था कि आखिर इस वारदात के पीछे कौन था? आधी रात किसने ली इंस्पेक्टर सतीश की जान? क्या थी इस वारदात के पीछे की कहानी? रात के अंधेरे में हुडी पहनकर आया कातिल कौन था? अब ऐसे कई सवाल पुलिस के सामने थे। उसे जिनकी तह तक जाना था। पुलिस ने मामले की छानबीन के लिए कई टीमें बनाईं, जिन्हें घर वालों से, सतीश के सहकर्मियों से और पड़ोसियों से बातचीत कर उनके बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी जुटाने का जिम्मा दिया गया। साथ ही पुलिस की कई टीमें सतीश के घर के आसपास लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज भी खंगालने लगी। इस छानबीन के दौरान पुलिस को कई चौंकाने वाली बातें पता चलीं। खुद इंस्पेक्टर सतीश की पत्नी भावना ने उनके बारे में कई अजीब बातें बताईं। भावना ने कहा कि उनके पति सतीश बहुत आशिक मिजाज किस्म के इंसान थे। शादीशुदा और बाल बच्चेदार होने के बावजूद उनके न सिर्फ कई लड़कियों से रिश्ते थे, बल्कि कई बार सतीश उनके घर में होने के बावजूद दूसरी लड़कियों को घर लेकर आते थे। यहाँ तक कि एक बार उनकी दस साल की बच्ची ने खुद अपने पापा को ऐसा कुछ करते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया था। भावना का कहना था कि सतीश ने अपने एक दूसरे मकान में ऐसी ही कुछ लड़कियों को किराए पर भी रखा है, जिनसे उसके रिश्ते हैं। सतीश के बारे में ऐसी बातों ने पुलिस को इस पहलू की गहराई से छानबीन करने के लिए मजबूर कर दिया। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे विनम्र निवेदन है कि कहानी में आगे बढ़ने से पहले कृपया Crime ki kahani चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हमें आपके सहयोग की बहुत जरूरत है। पुलिस सूत्रों की माने तो सतीश के कई लड़कियों से रिश्ते की बात तो सामने आई ही थी। उन्हें ये भी पता चला कि सतीश कुछ तांत्रिकों के भी संपर्क में थे, जिन्होंने उन्हें खजाना पाने के लिए कुछ तंत्र क्रियाओं के बारे में बताया था। इस तरह तंत्र क्रिया के लिए खासकर सतीश को ऐसी अविवाहित लड़की की तलाश थी जिसके शरीर में कोई दाग ना हो, और तो और सतीश ने अपनी इस तलाश का जिक्र अपनी पत्नी से भी किया था। सतीश ने भावना को फतेहपुर के एक तांत्रिक का जिक्र करते हुए ऐसे विधि विधान की चर्चा की थी। ऐसे में पुलिस ये सोच रही थी कि क्या तंत्र मंत्र के चक्कर में ही किसी ने सतीश की हत्या कर दी या फिर इस कहानी का राज कुछ और है। पुलिस इन तमाम एंगल को एक्सप्लोर तो कर ही रही थी, साथ ही वो सीसीटीवी फुटेज की भी जांच कर रही थी। इसी कड़ी में पुलिस को वारदात वाले समय के आसपास सतीश के घर के पास अलग-अलग रास्तों से एक साइकिल सवार गुजरता हुआ दिखाई दे रहा था। खास बात ये थी कि साइकिल सवार ने हुडी पहन रखी थी और अपना चेहरा छुपा रखा था, जिससे किसी भी सीसीटीवी कैमरे से उसकी पहचान मुमकिन नहीं हो रही थी। ऐसे में पुलिस को शक होने लगा कि इस वारदात में इस नकाबपोश साइकिल वाले का हाथ हो सकता है। दूसरी ओर पुलिस ने जब इंस्पेक्टर सतीश की क्रेटा कार की तलाशी ली तो ये देखकर हैरान रह गई कि उसमें खुफिया तरीके से एक जीपीएस ट्रैकिंग डिवाइस लगाया गया था, जिससे कार की लोकेशन पता चल सके। पुलिस ने जब इस जीपीएस ट्रैकिंग डिवाइस के सोर्स का पता किया तो देखकर हैरान रह गई कि जीपीएस की लॉगिन सतीश की पत्नी भावना के भाई देवेंद्र के मोबाइल फोन से की गई थी। ये एक अजीब बात थी। तो क्या ये देवेंद्र ही था?
जिसने अपने बहनोई सतीश की कार में जीपीएस लगाया था और सतीश के मूवमेंट को लगातार ट्रैक कर रहा था। अब पुलिस ने देवेंद्र के बारे में जानकारी जुटाने के साथ साथ सीसीटीवी कैमरे में नजर आ रहे उस हुडी वाले साइकिल सवार के साथ देवेंद्र का हुलिया मिलाने की कोशिश किया। इत्तेफाक से देवेंद्र का हुलिया और उसकी बॉडी लैंग्वेज साइकिल सवार से काफी हद तक मिलती जुलती थी। तो क्या ये देवेंद्र ही था जिसने अपने बहनोई का कत्ल किया था? कहानी लगातार नए नए मोड़ लेती जा रही थी। तफ्तीश में सतीश के साले देवेंद्र का नाम सामने आने के बाद आखिरकार पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। शुरुआती पूछताछ में उसने तमाम इल्जामों से इनकार किया, लेकिन जब उसका सबूतों से सामना करवाया गया तो उसके पास जुर्म कबूल करने के सिवाय कोई चारा नहीं था। लेकिन कहानी इतनी भर नहीं थी। कत्ल की इस वारदात में खुद सतीश की पत्नी यानी देवेंद्र की बहन भावना भी शामिल थी, जो अपने पति की हरकतों और इन हरकतों की वजह से घर में रोज रोज होने वाले झगड़ों से परेशान थी। असल में इंस्पेक्टर सतीश की शादी को 10 साल हो चुके थे, लेकिन 10 सालों से ही उसका रिलेशन अलग अलग लड़कियों से चल रहा था, जिसे लेकर पति पत्नी के बीच लड़ाइयां होती रहती थीं। और अपनी बहन की इस परेशानी से देवेंद्र भी अक्सर बेचैन रहता था। फिर देवेंद्र और भावना ने मिलकर सतीश की हत्या करने का फैसला कर लिया। करीब ढाई महीने पहले उन्होंने इस आइडिया पर काम करना शुरू किया।